Hello Everyone, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग rendering के बारे में जानेंगे कि rendering क्या होती है, इसको किस तरीके से किया जाता है, इसको हम करते ही क्यों हैं, इसके क्या बेनिफिट हैं और हम क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करते हैं इसको करने के लिए, क्या-क्या मटेरियल हमें यूज़ करना होता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज हम लोग जानेंगे कि rendering क्या होती है फैशन डिपार्टमेंट में और फैशन डिज़ाइनिंग में। Rendering सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है हमारे फैशन में। तो आइए इसके बारे में जानते हैं और डिस्कस करते हैं कि rendering क्या होती है। तो what is rendering? Rendering क्या होती है? जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि एक illustration है जिसमें two types of fabric show किए हुए हैं जो उसने वियर किया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये हमारा लाइक्रा फैब्रिक है, ये हमारा चिंट्स कॉटन फैब्रिक है। लाइक्रा फैब्रिक उसने अपर पार्ट पे वियर किया हुआ है, अपर टोर्सो वियर किया हुआ है और chintz cotton fabric lower torso पे उसने वियर किया हुआ है। तो आपने देखा कि जो चीज़ हमारी चिंट्स फैब्रिक का जो सैंपल बना हुआ है वही चीज़ इस फैब्रिक पे भी rendered की हुई है, यानी कि उसको ड्रॉ किया हुआ है उसी तरीके से, वही टेंट, वही शेड्स, वही डार्कनेस, सब चीज़ वही चीज़ फॉलो करते हुए पूरा प्रोसेस फॉलो किया हुआ है। तो ये हमारी rendering होती है। आइए इसको डिटेल में जानते हैं। Textures create good interest to an illustration depicting the type of material to be used in the line with realistic and nearing accuracy. तो जो हमारा टेक्सचर होता है और जो illustration की जो जितनी भी डिटेल्स होती हैं, जो डिटेलिंग होती है, उन सब चीज़ को आपके rendering में की जाती है। जैसे कि हमारा जो फैब्रिक का टेक्सचर है, दोनों ही प्रकार के, अगर आप दो फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं, तीन कर रहे हैं, जितने भी फैब्रिक अगर आप यूज़ कर रहे हैं, वो सब चीज़ हमें अपनी प्रेजेंट करनी होती है कि हम कौन सा फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं। जो rendering होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया भी था पहले कि हम हमेशा जो फैशन का जो शेड्यूल होता है, फैशन का जो प्रोसेस होता है, वो क्या होता है कि सबसे पहले हम अपना फैब्रिक सेलेक्ट करते हैं, फैब्रिक को चेक आउट करते हैं, उसके बाद एक स्पेशल ओकेजन के लिए हमारे फैब्रिक्स को मैन्युफैक्चर किया जाता है। जैसे फैशन शो होते हैं, फॉर एग्जांपल हम लोग फैशन शो के लिए वर्क कर रहे हैं, तो हम एक फैशन शो के लिए हमने थीम अपनी सेलेक्ट की। थीम के साथ साथ हम लोग ये देखेंगे कि हमें क्या फैब्रिक लेना है। According to topic, according to theme, according to content हम अपना फैब्रिक को सेलेक्ट करते हैं कि किस प्रकार का हमारा फैब्रिक होना चाहिए। फॉर एग्जांपल हम स्प्रिंग के लिए ले रहे हैं तो हमारा कॉटन टाइप का थोड़ा फ्लोरिश, फ्लोरल टाइप का प्रिंट होना चाहिए, तो इस प्रकार का हम कुछ लेते हैं। जो डिज़ाइनर्स होते हैं वो अपने ही डिज़ाइन क्रिएट करते हैं, अपना ही, जैसे चाहे वो आपका एम्ब्रॉयडरी हो, चाहे कुछ भी चीज़ हो, वो खुद ही सेलेक्ट करते हैं, इसलिए तो वो डिज़ाइनर होते हैं, उनकी खुद की क्रिएशन होती है, वो डिज़ाइन क्या बनाएंगे, जैसे कि आपने अभी पिक्चर में भी देखा कि वो डिज़ाइन क्या बनाएंगे क्या नहीं बनाएंगे, तो वो सब चीज़ ऑल ओवर जो है, अ, डिज़ाइनर के ऊपर डिपेंड करता है। उसी के अकॉर्डिंग उसको फैब्रिक भी सेलेक्ट करना होता है कि वो फैब्रिक क्या लेगा। और जो, अ, फैशन शोज़ होते हैं उसके लिए एक स्पेशल पर्पज़ के लिए मैन्युफैक्चर कराए जाते हैं। जैसे कि आपने शोज़ देखे होंगे, लैक्मे शो होता है, कितने सारे शोज़ होते हैं, देखा होगा, सब में एक ही प्रकार का फैब्रिक यूज़ किया जाता है। सिर्फ या तो उसमें शेड्स अलग-अलग होते हैं या उसमें वर्क अलग होता है या पैटर्न्स अलग होते हैं। अदरवाइज जो फैब्रिक होता है वो सेम होता है, सेम वर्क का फैब्रिक होता है, जो टेक्सचर होता है फैब्रिक का वो सेम होता है। तो इसलिए काफ़ी थान का थान पूरा एक मैन्युफैक्चर कराया जाता है स्पेशल ऑर्डर पे और फिर उसके अकॉर्डिंग वर्क किया जाता है। तो जो डिज़ाइनर होता है उसका क्या वर्क होता है, उसकी क्या rendering होती है कि वो फैब्रिक भी डिज़ाइन करता है कि हमें फैब्रिक किस टाइप का चाहिए, जैसे कि, अ, फ्लावर वाला और लीव्स वाला या किस टाइप का फैब्रिक उसको चाहिए। जैसे कि आपने इस पिक्चर में भी देखा कि इसमें एक स्पेशल, अ, ना प्रिंट दे दिया कि हाँ हमारा ये जो, अ, फ्लावर्स होते हैं इस टाइप का फ्लावर का हमें एक प्रिंट चाहिए। उसने जिस जिस जगह पर जो जो प्रिंट चाहिए उस टाइप का एक, अ, सैंपल उनको प्रोवाइड कर दिया और उसके अकॉर्डिंग फैब्रिक को मैन्युफैक्चर करा लिया। एंड then after उसके बाद उसका ऊपर, अ, जो पैटर्न्स हैं, जो भी उसका डिज़ाइन है, उसको कर-, वर्क करना स्टार्ट कर दिया। आपने सब्यसाची का देखा होगा, सब्यसाची, अ, जो उसका जो एथनिक वर्क है, जो एथनिक थीम होती है उसकी, उसमें जो एथनिक वर्क होता है या एम्ब्रॉयडरी है या कोई भी वर्क है, जरी का काम है, तो वो सब चीज़ अपनी उस, अम, अपने जो आपके फैब्रिक है उसमें वो खुद से करवाता है। जो अपने कुछ, अ, वर्कर्स होते हैं उनको रखता है, उनकी मदद से वो पूरा का पूरा वर्क जो है वो कराता है खुद से ही, अपने ही, अ, उसमें अपने एक्सपोर्ट हाउस में सब कुछ, और स्पेशल पर्पस पे फैब्रिक का टेक्सचर क्रिएट करवा देते हैं, जैसे नेट वगैरह फैब्रिक ले लिया या कोई भी फैब्रिक लेके उसके ऊपर वर्क कराते हैं। तो स्पेशल ओकेजन के लिए स्पेशल फैब्रिक का मैन्युफैक्चरिंग कराई जाती है, तो हमें उसके अकॉर्डिंग भी उसकी डिपिक्शन करनी चाहिए, उसकी डिटेलिंग देनी चाहिए कि हमें किस टाइप का फैब्रिक चाहिए। अदरवाइज समझ में कैसे आएगा कि हमें कौन सा फैब्रिक यूज़ करना है। These may be rendered in an accurate way which creates the feel of the fabric rather than showing every detail. आपका जो आपकी जो आप जो rendering करते हैं, जैसे कि आपने ये rendering की हुई है, ये rendering जो होती है, इसमें जो फैब्रिक का जो टेक्सचर है, जो फैब्रिक लिया गया है, उसका पता लगना चाहिए। ऐसा कुछ कहीं नहीं होता कि बहुत ज़्यादा डिटेलिंग आपको देनी है, एक एक वीव आप उसमें दिखा रहे हो, ऐसा नहीं है। लेकिन बस इतना होना चाहिए कि फैब्रिक समझ में आना चाहिए कि फैब्रिक की क्वालिटी क्या है, किस टाइप का फैब्रिक है, उस पर वर्क क्या है, इन सब चीज़ की डिटेलिंग्स आपको अच्छे से समझ आनी चाहिए। जो आपके सामने वाला पर्सन है उसको समझ में आनी चाहिए, जो आपका कस्टमर है उसको समझ आनी चाहिए।
तो, तो इस तरह से हमारी rendering की जाती है, हर चीज़ को ध्यान रखते हुए, ज़्यादा डिटेल पर वर्क ना करके सिर्फ इतने पर वर्क किया जाता है कि जो सामने वाला पर्सन है उसको अच्छे से समझ आ जाए। Simple drawing looks better and more clearer and easier to interpret than cluttered overworked drawing. जो आपकी सिंपल ड्राइंग्स होती हैं, जो आपका, अ, सिंपल सोबर सा वर्क होता है कि हाँ आपने सिंपल वर्क, जैसे कि आपने इस पिक्चर में देखा बिल्कुल सिंपल सोबर वर्क है, फैब्रिक भी समझ आ रहा है कि कोई कॉटन का फैब्रिक होगा, अगर आप नेम ना पढ़ें तो आपको समझ आ रहा है कि हाँ ये कॉटन का फैब्रिक होगा। हालांकि वेरिएशन, अ, वेराइटी ना पता लगे कि वेराइटी कौन सी है, लेकिन समझ में आ रहा है कि कॉटन का फैब्रिक होगा। तो कॉट-, इस तरीके की वेरिएशन समझ आनी चाहिए, इस तरीके का जो वर्क है वो समझ आना चाहिए, ना कि इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल करके जो सामने वाला पर्सन है उसको कंफ्यूज कर दें, उस पर ओवर वर्क कर दें कि ये वाला भी डिज़ाइन होगा, ये वाला भी डिज़ाइन होगा, ओवर वर्क करके और उसको पूरा का पूरा ख़राब कर दें और ड्राइंग्स भी बेकार लगने लगे, जो सामने वाला पर्सन है उसको भी कुछ समझ ना आए। तो ऐसा ना करके सिर्फ और सिर्फ जो इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं उसको ही अपने rendering में प्रेजेंट करें। It is not necessary to show a texture over the whole surface of a garment. ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता कि पूरे ही गारमेंट का आपको टेक्सचर शो करना है, सिर्फ और सिर्फ हमें फोर बाई फोर या सिक्स बाई सिक्स या फोर बाई सिक्स का कुछ इस टाइप का सैंपल लेके हमें उसके ऊपर अपना टेक्सचर प्रेजेंट करना होता है। ये नहीं कि हमें पूरा का पूरा थान हम, अ, अपना दिखा रहे हैं कि यहाँ पर वर्क होना चाहिए, यहाँ पर वर्क होना चाहिए, इस तरीके से आपने पूरा का पूरा करके दिखा दिया। मेहनत भी बहुत लगी और फ़र्क भी कुछ नहीं पड़ा कि सामने वाले को, क्योंकि वो जो समझने वाला होता है वो इतने से फोर बाई फोर के सैंपल में भी समझ जाता है, और जैसे नहीं समझना होता वो इतना बड़ा थान भी आप रेडी कर लेना तब भी उसको समझ में नहीं आएगा। तो आपके ऊपर भी डिपेंड करता है और समझने वाले के ऊपर भी डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से समझ रहा है और आप किस तरीके से समझा रहे हैं, किस तरीके से आप अपने वर्क को प्रेजेंट कर रहे हैं। तो वो सब चीज़ आप लोगों के ऊपर अपने और टू जो, अ, कॉन्वर्सेशन पर्सन्स होते हैं उनके बीच की कॉन्वर्सेशन होती है कि वो किस तरीके से समझ रहे हैं और समझा रहे हैं। It is not necessary to show all, show a texture over the whole surface of a garment. Try fading it in area of highlight and darkening it in shadows, or render only the dark side of the figure, leaving the light side plain, a white space down the highlighted side of the body between the color and the outline adds interest and creates the effect of the highlight, highlighting. ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है कि आपको पूरे के पूरे फैब्रिक पर ही आपको टेक्सचर दिखाना है कि किस तरीके से टेक्सचर प्रेजेंट किया है। सिर्फ आप, अ, छोटे से सैंपल पे आप अपना प्रेजेंट कर सकते हैं, कहाँ पर डार्कनेस है, कहाँ पर लाइटनेस है। जैसे कि, अ, मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है ये वाला, तो इसमें आप देख भी सकते हैं कि किस तरीके से कहाँ पर लाइटनेस है, वो लाइटनेस शो की हुई है, कहाँ पर डार्कनेस है और कहाँ पर जो नॉर्मल फैब्रिक है वो उपयोग किया गया है। यहाँ तक कि जो फैब्रिक का टेक्सचर है वो भी नॉर्मल तरीके से दिखा दिया गया है, ना कि ये करके कि इसमें ओवर राइटिंग करके, ओवर ड्राइंग करके और बहुत ज़्यादा बेकार कर दिया, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग कर दिया, ये ना करके जो लिमिटेड जो चीज़ें ज़रूरी हैं कि शेडो कहाँ पड़ेगी आपके, जो आपका वर्क है उस पर शेडो कहाँ पड़ेगी, वो सब चीज़ करके इन्होंने प्रेजेंट किया है। जैसे कि आप इन पिक्चर्स में, इन जो आपके मोटिव्स हैं इनमें देख सकते हैं कि जहाँ पर इसमें शेडिंग दी है ना, सिर्फ वहीं पर इनमें भी शेडिंग्स दी गई हैं। तो इस तरीके से हमें अपनी जो rendering है जो उसको करनी चाहिए कि ताकि सामने वाले पर्सन को इजीली समझ में आ जाए, ये ना हो कि वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया है। Then up white space down the lighted side of the body between the color and the outline adds interest and creates the effect of a light highlighted highlighted. तो जैसे कि मैंने बताया कि डार्कनेस, लाइटनेस, इन सब चीज़ को शो कीजिए और साथ ही जो आपके हाईलाइटेड एरिया हैं, जो सिर्फ हाईलाइटेड एरिया है, जैसे कि आपने उस पिक्चर में देखा कि सिर्फ जो हाईलाइटेड एरिया था सिर्फ उसी को उस सैंपल में उसने प्रेजेंट किया, यानी कि सिर्फ वो वाला सैंपल, उस सैंपल को दिखाया जिस जगह पर सिर्फ और सिर्फ फ्लावर्स थे, सिर्फ ये वाला एरिया उसने दिखाया, लीफ कहाँ से निकल के आ रही है, किस तरीके से होगी, यही तो मोटिफ होता है। आपको पता होगा कि मोटिफ्स क्या होते हैं। तो ये जो सैंपल होता है, rendering का हो, एम्ब्रॉयडरी का हो, ब्रॉकेट का हो, तो इस तरीके से एक सैंपल क्रिएट किया जाता है, मोटिव्स क्रिएट किए जाते हैं ताकि जो पर्सन बनाने वाला है, करने वाला है, उसको अच्छे से समझ आ जाए कि एक्चुअली वर्क क्या होने वाला है पूरे के पूरे फैब्रिक पे। फिर वो डिपेंड करता है, वो काम जो होता है वो उस डिज़ाइनर का होता है जो आपका फैब्रिक मैन्युफैक्चर करता है, उसका काम होता है कि उसको मोटिव्स को किस तरीके से प्लेस करना है फैब्रिक पे, या थोड़ा बहुत डिस्कशन के साथ पता लग जाता है कि किस तरीके से मोटिव को प्रेजेंट किया जाएगा। अदरवाइज जो आपका जो डिज़ाइन होता है उसी के अकॉर्डिंग वर्क किया जाता है। Keep the size of the texture in correct proportion to the size of the figure. जो आपका साइज है, जो टेक्सचर का जो साइज है वो एक करेक्ट प्रोपोर्शन पे रखना चाहिए, करेक्ट साइज फिगर पे रखना चाहिए, ताकि आपको भी समझ आ सके, आप अच्छे से प्रेजेंट कर सकें और सामने वाले पर्सन को भी अच्छे से समझ आ, आ सके। जैसे कि मैं कह रही हूँ कि फोर बाई फोर या सिक्स बाई फोर एक प्रॉपर एक करेक्ट प्रोपोर्शन होता है जिसमें हम टेक्सचर को पूरा का पूरा प्रेजेंट करते हैं। Very small textures cannot be rendered accurately, so sometimes an impression of the overall effect can be shown.
तो जो छोटे छोटे Textures होते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप उसको भी बिल्कुल एक्यूरेट rendered करो। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है कि हाँ आपको बिल्कुल ही जैसे आपके पूरे गारमेंट है, पूरे गारमेंट पे आपका जरी का वर्क होना है तो उस पर छोटे छोटे से मोटिव्स आपको दिखाने हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको उस फैब्रिक पे जो आपने सैंपल क्रिएट किया है उस पर उन छोटे छोटे फैब्रिक, उन छोटे छोटे सैम्पल्स को भी दिखाओ, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता। सिर्फ जो बड़े ब्रॉकेट्स हैं, जो बड़े मोटिव्स हैं, उनको दिखाइए। और फिर अगर आपको उनको भी दिखाना है कि ये वाला मोटिव एक्चुअली है क्या, तो एक अलग सैंपल उस पर लेके और उस पर हाईलाइट कीजिए कि एक्चुअली ये वाला जो आपका मोटिव है वो है क्या। इस तरीके से पूरा एक वर्क जो है वो प्रोसेस के अकॉर्डिंग किया जाता है। ये नहीं कि आपको एक ही सैंपल पे एक ही वर्क लिया और उसी पे सब कुछ आपने भर दिया, तो वो बहुत घिची पिची की वजह से बहुत ज़्यादा बेकार लगने लगता है। When using color, try using complementary colors for shadows instead of black and grey. तो जो शेडोज़ होती हैं, जब हम जैसे कोई भी प्रिंट है, कोई भी जरी का वर्क है, तो उसमें शेडोज़ भी हमें दिखानी होती है, डार्क और लाइट एरिया हमें दिखाने होते हैं। तो उस पर हम ये ना करके कि हमने बिल्कुल ब्लैक और ग्रे कलर का देखा, आपने कभी देखा होगा जब आप शेडो में होते हो तो ना तो वो एग्जैक्ट ब्लैक होती है ना ही वो ग्रे होती है, वो थोड़ा ग्रीनिश ग्रे कलर होता है जो कि हमें कॉम्बिनेशन करके बनाना होता है। तो इसलिए बोला गया है कि हमें जो कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं शेडो के लिए उसको उपयोग करना चाहिए, ना कि ब्लैक और ग्रे कलर का। तो उसी के अकॉर्डिंग हमें वर्क करना चाहिए। They still look like shadows but add a lot of vitality to the work. ये एक स्टिल uh, शेडो होती है, लेकिन क्या है जो वर्क है उसमें आपकी विटैलिटी क्रिएट कर देती है, यानी कि और अच्छा सा uh, अच्छा लुक आपके जो गारमेंट है, जो आपका वर्क है उसमें प्रेजेंट करती है। क्योंकि ब्लैक और ग्रे जो कलर होता है वो ठीक है, थोड़ा शेडो में हम लोगों को दिखाई देता है, लेकिन एक्चुअल में जो डिज़ाइनर की जो सोच होती है, जो आर्टिस्ट की जो सोच होती है, वो हर कलर को देख लेता है कि कौन सा कलर किस तरह कॉम्बिनेशन से बना है। जैसे कि मैं किसी भी कलर की बात कर दूं, मैंने अभी शेडो की ही बात की है, तो शेडो के कलर में कभी आप ध्यान से देखिएगा उसमें ब्लैक, ग्रे और ग्रीनिश कलर थोड़ा सा जो है मिक्स करके इन तीनों कलर को तब एक कॉम्बिनेशन बनाया जाता है। हालांकि उसमें हल्का सा जो टिंट होता है वो ब्लू का भी होता है। तो कई सारे कलर्स को मिक्स करके तब एक शेडो का कलर क्रिएट किया जाता है, फिर उससे शेडो बनाई जाती है। तो इसी तरीके से हर जो कलर है, ये नहीं है कि डायरेक्ट आप उपयोग कर लें, हर कलर में कुछ ना कुछ कलर्स मिक्स होकर फिर वो वर्क किया जाता है। Light, bright and warm colours advance, dull, dark and cool colours recede. तो आपके जो लाइट कलर, ब्राइट कलर्स हैं, लाइट कलर, वार्म कलर्स हैं, इन सब चीज़ का उपयोग जहाँ पर होना चाहिए उन्हीं जगह पर उपयोग करें, ये ना करें कि सब जगह पे आपने उपयोग कर दिया। तो I hope कि आप लोगों को rendering समझ आ गई कि rendering क्या होती है, वो क्यों होती है, किस तरीके से की जाती है, क्या-क्या कलर्स उसमें उपयोग किए जाते हैं। तो I hope कि आपको लोगों को ये ओवर और ऑल ओवर आपको समझ आ गया कि rendering क्या होती है। हम अपने नेक्स्ट वीडियो में क्या-क्या मटेरियल हमें उपयोग करना चाहिए rendering के लिए, किस तरीके से हम कर सकते हैं, उन सब चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। सो आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है, लेकिन फिर भी आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप वहाँ पर जाके मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है जिसमें जाके आप देखेंगे कि वहाँ पर मेरी insta आईडी का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है।
अदरवाइज़।
अदरवाइज़ मैं वीडियो में भी साथ के साथ शेयर करती हूँ अपनी आईडी का नेम, जिस ना ए नाम नेम से मेरी आईडी होती है। आप वहाँ से भी नेम, अ, लेके आप एंटर करेंगे तब भी मेरी आईडी खुल जाएगी। अदरवाइज़ नीचे लिंक तो होता ही है, उस पर एकदम क्लिक करेंगे तो आईडी मेरी खुल जाएगी। आप वहाँ पर जाकर मुझसे कोई भी क्वेश्चन या किसी भी तरह की आपको क्वेरी है वीडियो से रिलेटेड या उस कंटेंट से रिलेटेड, आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे और समझ में आए, और जो भी क्वेरी हो वो आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। सो थैंक यू। आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। Bye bye.